पेट्रोल डीजल सोना चांदी महंगा हो गया और सस्ती हुई धूबत्ती धूबत्ती जलाओ महंगाई भगाओ नमस्कार स्वागत है आपके मैं हूँ नभीन चोहान 2019-20 का आज बजट आ चुका देश की पहली महिला वित्तमंत्री निर्मला सीता रमन ने बजट पेश कया लगबग 2 घंटे 5 मिनट जनता ने टक टकी लगा कर देखा कि सस्ता हुआ क्या महंगाई तो बहुत हुई लेकिन सस्ते के चक्कर में जनता 2 घंटे टीवी पर देखती रही लेकिन सस्ता हुआ धूबबती आखिर क्या सस्ता क्या महंगा वही आपके लिए लेकर आए हैं तो चलिए शुरुआत करते हैं सबसे पहले बात करते हैं कि आखिरकार महंगा क्या हुआ है क्योंकि महंगाई बहुत जरूरी है तब ही तो पैसा बचेगा तो चलिए महंगाई आपको बताते थे पेट्रोल डीजल महंगा हो गया, सोना महंगा हो गया, काजू महंगे हो गए आयात शुल्क में इजाफा होने से कहीं चीज़ों के और दाम बढ़ गए आयतीत किताबों पर 5 प्रतिशत का शुल्क, आउटो पार्ट्स, सिंथेटिक रबर, पीवी सी टाइल्स भी महंगी हो गई ताम बाकू उतपाद भीस बजट के बाद महंगे हो गई सोने के अलावा चांदी और चांदी के आबूशन खरीदने के लिए भी अब अतिरिक्त रूपे खर्च करने होंगे आप्टिकल फाइबर, स्टेनलेस उतपाद और मूल धातु के उपकरण महंगे हो चुके हैं यानि ये तो वो चीज़े हैं जो आपकी जेब पर असर डालेगी लेकिन वो चीज़े कौन से हैं जो आपका पैसा बचाएगी यानि क्या के चीज़े सस्ती हुई हैं तो चलिए उन पर नज़र डालते हैं दरसल 2019 के बजट के बाद इलेक्टरिक कारे सस्ती हो जाएंगी भले अभी मार्किट में कम हो होम लोन सस्ता हो जाएगा मलब घर खरीदना सस्ता सस्ते घरों के लिए ब्यास जर पर 3.5 लाख रुपे की छूट मिलेगी साबुन सस्ता हो गया शेंपू, बालों का तेल, टूथ पेस्ट, डेटरजेंट, बिजली का घरिलू सामान जैसे पंके, लैंप, ब्रीफ केस, यात्री बैग, सेनेटरी, बोतल, कंटेनर रसोई में परियुक्त होने वाला सामान जैसे की बरतन उसके बाद गद्दा, बिस्तर, चश्मों के फ्रेम, बास का फरनीचर, पास्ता, म्योनेज, धूबबत्ती, नमकीन, सूखा नारियल, सेनेटरी नेपकीन और उन और उन से बने धागे, ये सब कुछ सस्ता हो गया इसमें मैंने कहा था धूबबत्ती भी है तो अब भाईया मैंगाई बहुत जगा बढ़ चुकी है पेट्रोल, डीजल जो लगातार आप अपने बाईक और कार में डलवा रहे थे थोड़ा सोच समझ के डलवाईए का क्योंकि अब उनके दाम बढ़ते नजर आएंगे सोना चांदियर अगर अब तक नहीं खरीदा तो खरीद लीजिए क्योंकि एक दो दिन में वो भी थोड़ा आपको मेंगाई दिखने वाला है तो क्या सस्ता क्या मेंगा आपने अच्छे से जाना आपके क्या राय है अपने राय रखिए इस वीडियो को शेर कीजिए सबस्क्राइब कीजिए